नमस्कार आसा करता हूँ आप ठीक होंगे तो आज की कहानी है मरी साधना पटेल डाकू के उपर दोस्तों जो आपको आज जिस वारदात के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ वो बारदात है मद्धे परदेश के चितरकोट से पिछडे तबके के बुद्धिनात पटेल मद्धे परदेश के विंदी इलाके के चितरकोट गाउं के रहने वाले थे उनकी तीन ओलादे थी जिसमें साधना सबसे बड़ी थी हाला कि साधना पढ़ाई लिखाई में काफी होसियार थी लेकिन उनकी ख्वाईस थी कि कुछ ऐसा काम करें जिससे लोगों में उसका नाम हो और लोग उसे याद रखे लेकिन साधना सीधा इससे उल्टी जिस उम्र में लड़की कोपी किताब पढ़ाई लिखाई करती है उस उम्र में साधना अपने बोईफ्रेंड के साथ जंगल में मोज मस्ती करती रहती थी जाईर है कि बहुत कम उम्र में वह रास्ता भटक बैठी थी कहीं इसके जिम्मेदार उसके पिथा बुद्धीनात भी थे जिनके घर हर दिन डाकों का आना जाना लगा रहता था डाकू चिन्नी पटेल का तो उनसे इतना याराना था कि जिस दिन वह बुद्धीनात के घर आता था तो उस दिन दारू मुर्गा की पाटी होती थी डाकू चुन्नी पटेल को साधना चाचा कहकर बुलाती थी और अक्सर उनकी बंदूग से खेला करती थी उनकी इसी हरकतों को देखकर डाकू चुन्नी पटेल हमेशा कहा करते थे कि ये लड़की एक दिन पुतली बाई से भी बड़ी डाकू बनेगी ऐसा ही हुआ 18 नवंबर 2019 को जब सातना पुलिस ने 50,000 का इनाम रखा तो कोरिकियन मोड के जंगल से उसे गिरफतार कर लिया एक मामूली सी घर की खुबसूरत दिखने वाली साधना पटेल आखिर डाकू बनी कैसे कम हुमर में साधना को सेक्स का इच्छा होने लगा था और ये उसकी आदत बन गई थी और अपने बोईफरेंड के साथ जंगल में जाना और सेक्स करना और वो ये बार-बार करती जिससे उसके पिता बुद्धिनात काफी परिसान हो गई थे फिर उसके पिता ने इन सब च जाना लगा रहता है और साधना को ये भी पता चला कि उसकी बुगा का उसके चुन्नी चाचा से नाजाय संबंध है फिर साधना को पहली बार सेक्स को लेकर मर्दों की कमजोरी नजर आई लेकिन सेक्स की लत और कमजोरी अभी भी उसके पास से गई नहीं थी जिसके कारण उसके संबंद वहीं के एक ऐसे नोजवान से बने जो कि उसका मूँ बोला भाई था लेकिन एक दिन जब वो घर में संबंद बना रही थी तबी साधना की बुगा ने उसको रंगे हाथ पकड़ लिया था तो साधना घबरा गई साधना को यह डर था कि उसकी बुगा के कहने पर डाकू चुन्नीलाल उसे और उसके प्रेमी को मार देगा इसलिए जान बचाने के लिए वो बुगा के घर से भाग गई जंगल में भाग जाने के बाद उसकी मुलाकात एक मसूर डाकू से हुई जिसका नाम था नवल डोबी और जब उसकी मुलाकात नवल डोबी से हु तो उसे यह पता चला कि नवल डोबी ओरतों के मामले में काफी सक्त था उसका मानना था कि ओरते दाकू की बरबादी की बहुत बड़ी वज़ा होती है और इसलिए वो अपने गिरों में किसी भी ओरत को सामिल नहीं करता था लेकिन साधना को देखते ही नवल डोबी का मन डो को लुठा और अपने इसी मन को डोलते के साथ उसने साधना को ना सिर्फ अपने गिरों में सामिल किया बलकि उसे अपनी जिंदगी में भी सामिल कर लिया वैसे तो आदमी जिस परकार कपड़े बदलते हैं वैसे साधना आसिक बदलती थी लेकिन नवल डोबी के साथ उसन सहतियारों को चलाना सीखा और उस गिरों में रहकर कई वारतातों को भी अंजाम दिया जिससे उसका नाम आसपास के इलाकों में मसूर होने लगा और खोप फैलने लगा लोग उसके नाम से डरने लगे लेकिन एक दिन पुलिस के हातों नवल डोबी लग गया फिर पुलिस न वारतातों को अंजाम देने लगी गिरों के लोग उसे साधना जी कहते थे लेकिन वे कई मर्दों के साथ संबंद बनाती रही और अपना गिरों बनाने की सुरुवाती दोर में वे रंगदारी वसूलती थी लेकिन उसे ये भी समझ आ रहा था कि नामी डाकू बनना है और बनाए रखना है तो जरूरी है कि किसी एक ऐसी वारतात को अंजाम दिया जाए जिसकी चर्चा दूर दूर तक फैले और उसने कुछ ऐसा ही काम किया भी इसलिए उसने 2018 में नया गाओं के ठाने में आने वाले पाल देव गाओं के छोटू सेहन को अगवा कर लिया छुटक सेहन ने इसके खिलाफ पुलिस में मामला दर्च कराया तो इस कांड की चर्चा वाक कही वैसी ही हुई जैसी वे चर्चा कर रहे थे इस कांड के बाद साधना का नाम खोफ और भी अच्छी तरह फैलने लगा और लोगों के मन में उसका डर बैठ गया इसी दोरान उसकी जि बना है उसे अगवा नहीं किया बलकि वे खुद अपनी मर्जी से साधना के साथ रह रहा है तो पुलिस ने उसे भी डकैत गोशित कर दिया और उस पर दसजार का इनाम भी रख दिया छोटू पटेल 6 अगस्त 2019 को गायब हुआ था लेकिन हकिकत में इससे पहले ही वे साधन से मिला करता था और दोनों जंगल में रंगरलिया मनाया करते थे सच जो भी हो लेकिन ये तय था कि साधना छोटू से दिल लगा बैठी थी और इसी खुआ इसको पूरा करने के लिए वे कभी कभी जीन सट उतार कर साड़ी भी पैन लिया करती थी छोटू पटेल भी उस प दबदवा पूरे इलाके में था उसके सामने साधना की कोई ओकात नहीं थी तो वह समझ गई कि जैसे पुलिस बड़े-बड़े डाकों का एंकाउंटर कर रही है तो मेरा नंबर भी आ सकता है उससे इस सब के बारे में जानकारी मिली तो उसे लगा कि अब मेरा एंकाउंट होना पक्का है तो मैं अंडर ग्राउंड हो जाती हूं और वह अंडर ग्राउंड भी हो गई छोटू पटेल के साथ वो फिर जासु और दिल्ली में रही जहाँ है पूरी तरह घरेली औरत की तरह रही ताकि आस-पास में किसी को भी सकना हो लेकिन कुछी समय में उनके सारे पैसे खत्म हो गए फिर साथना ने दुवारा वारदातों को अंजाम देने का सोचा और प्लैनिंग की और वापस जंगल लोट आई उसका यह प्लैन था कि वापस जंगल में जाकर वहाँ दो-चार वारदात को अंजाम देना और पैसे आते ही दुवारा से अंडर ग्राउ गिरफतार करने के बाद पुलिस ने उसके खिलाब चार सिट डायर की और पोर्ट में पेस किया जहां पर उसे उम्र कैद की सजा हुई और अभी भी वे जेल में सजा काट रही है तो कैसी लगी आज को आपको कहानी कमेंट में बताईएगा जरूर और इसी तरह से रोचक काटी सुनने के लिए हमारे इल्लूमिनाटी चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद